सो हेलो एवरीवन, मैं हूं शिवम द्विवेदी और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा चैनल GYANODAY KE GURUJI। मेरे प्यारे बच्चों, जैसा आप सभी को पता है कि हम लोग यहाँ पे class 10th के लिए एक सीरीज कर रहे हैं और जिसका नाम है josh 2.0 series. इस सीरीज में हम लोग अपने बोर्ड एग्जाम की अच्छे से प्रिपरेशन कर रहे हैं, क्योंकि हम लोग पूरा सिलेबस अभी तक कवर कर चुके हैं अपने class 10th के लिए। तो इस सीरीज में वो सारे बच्चे जुड़ सकते हैं जो कि इस बार 2023 का बोर्ड एग्जाम देने जा रहे हैं, क्योंकि इस बोर्ड एग्जाम में ऐसे ही प्रश्न आएंगे जैसे कि प्रश्न अभी मैं करवा रहा हूं इस सीरीज में। अभी तक मैंने इस सीरीज में बहुविकल्पी प्रश्नों को कराया है। इस सीरीज में मैंने आप सभी को दो-दो नंबर के बहुत सारे सेशन आप लोगों के लिए ले लिए हैं बच्चों, बहुत सारी क्लास ले ली है, सभी को यह बात बहुत अच्छे से पता है। आज के इस सेशन में हम फिर से दो-दो नंबर वाले क्वेश्चन को लेके आए हैं और ऐसे क्वेश्चन हैं जो बोर्ड एग्जाम में 100% आपको देखने को मिल जाएंगे। इसके बाद हम लोग अगले दिन से शुरू करेंगे चार-चार नंबर वाले प्रश्न जो कि बड़े प्रश्न होंगे, उनकी सीरीज 2-3 दिन चलेगी। फिर बड़े-बड़े क्वेश्चन जो 6-6 नंबर के आते हैं उनको भी हम लेकर आगे चलेंगे, क्योंकि 6-6 नंबर के इस बार बोर्ड एग्जाम में 3 क्वेश्चन आएंगे, 18 नंबर आपको सिर्फ 3 क्वेश्चन देंगे। तो उन सारे प्रश्नों को हम लोग धमाल से अच्छे से खत्म करेंगे पूरा। तो आज के सेशन में जल्दी से मुझे बता दो कि आपको मेरी आवाज आ रही है और सही से आप लोग मुझे सुन पा रहे हो कि नहीं। ये सेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए बहुत प्यार के साथ चैट को ऑफ करके आराम से इस सेशन को देखना, कोई भी बातें मत करना। चले फिर शुरू करते हैं, अपने 100 में 100 की तैयारी को शुरू करते हैं, आगे बढ़ाते हैं। मैं आपको बता दूं, आज आपका जो दिन है वो है 8वां दिन। ये तब तक सीरीज चलेगी जब तक बोर्ड एग्जाम नहीं हो जाता, और तब तक लगभग हम लोग 70 दिन की तैयारी कर चुके होंगे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट सीरीज चल रही है बच्चों। चलिए आगे चलते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी नजरों के सामने है, जरा पढ़िएगा क्या लिखा हुआ है। लिखा है कि समीकरण एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स प्लस बारह बराबर जीरो के मूलों का के व्युत्क्रम का योग ज्ञात कीजिए। मैं आपको बता दूं, ये जो क्वेश्चन आपको दिख रहा है ना यहां स्क्रीन पे, ये क्वेश्चन आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और ये क्वेश्चन जो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है ना, ये क्वेश्चन आपका 2022 के एग्जाम में पूछा भी जा चुका है। 2022 में ये क्वेश्चन आया भी है बच्चों, ठीक है, ये 2022 में क्वेश्चन आया है, तो काफी इंपॉर्टेंट है। चलिए शुरू करते हैं अपने इस क्वेश्चन को करना। सबसे पहले यहां लिखा है कि इसके मूलों के व्युत्क्रम का योग ज्ञात करना है। इसका मतलब इसके जो दो आंसर आएंगे, मूल आएंगे, उनके व्युत्क्रम का योग ज्ञात करना है। बहुत अच्छे तरीके से समझना है मेरी बात। सबसे पहले हम लोग क्या मान लेंगे कि माना माना मूल अल्फा व बीटा है। क्या मान लेंगे बच्चों? माना मूल अल्फा व बीटा है। इसके बाद अपना समीकरण नोट करेंगे, एक्स स्क्वायर माइनस का सात एक्स और प्लस का बारह बराबर क्या? जीरो। और इसकी बच्चों हम लोग तुलना कर देंगे, इसकी हम लोग तुलना कर देंगे किससे? ए एक्स स्क्वायर प्लस का बी एक्स प्लस का सी बराबर जीरो। इससे तुलना करने पर हमको ए बराबर मिलेगा कितना? एक, बी बराबर कितना मिलेगा? माइनस का सात। ऐसे क्वेश्चन हमने बहुत सारे कराए हैं। और सी बराबर कितना मिलेगा मेरे प्यारे बच्चों? सी बराबर बारह मिलेगा। अब हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, हमें यहां लिखना पड़ेगा कि मूलों, मूलों का योग फल अगर आप निकालेंगे तो इसका मतलब अल्फा प्लस बीटा का वैल्यू निकालेंगे, मूलों का योगफल। फॉर्मूला क्या होता है? माइनस बी अपॉन ए, और बी का वैल्यू कितना है? सात, तो यहां से हो जाएगा माइनस और माइनस सात और ए का वैल्यू कितना है? एक, यहां से आएगा हमारे पास कितना? सात उत्तर। अब उसके बाद हम यहां लिखेंगे कि मूलों का गुणनफल, क्या लिखेंगे? मूलों का गुणनफल। बेटा बहुत आसान प्रश्न है ये, मूलों का गुणनफल अगर ये निकालेंगे तो अल्फा इंटू बीटा आएगा, और यहां से फॉर्मूला होता है हमारा सी अपॉन ए, और सी का वैल्यू इस क्वेश्चन में बारह दिया गया है। इसका मतलब है मेरे प्यारे बच्चों कि यहां से उत्तर आएगा बारह बटे एक। क्या आएगा? बारह बटे एक। बहुत अच्छी तरीके से समझे, क्या आएगा? बारह बटे एक, तो इसका मतलब है बारह आएगा। समझ गए बच्चों की नहीं? क्या आएगा? बारह आएगा। अब आगे क्या करेंगे, अब हमसे पूछा गया मूलों के व्युत्क्रम का योग, तो हम यहां लिखेंगे मूलों के व्युत्क्रम, व्युत्क्रम का योग। ऐसे क्वेश्चन बहुत मिलेंगे आपको पेपर में, है ना। तो देखिए पहली बात मूलों का व्युत्क्रम, पहला व्युत्क्रम कर दिया हमने। व्युत्क्रम का मतलब होता है उल्टा, अल्फा का उल्टा कर दिया सर ने। इसके बाद क्या करेंगे, बीटा का उल्टा, ये लो भाई बीटा का उल्टा कर दिया, योग कर दिया, आपस में जोड़ दिया। अब इसका हम लोग एक लाइन और बची है, खत्म क्वेश्चन। एलसीएम लेंगे, अल्फा बीटा, अल्फा से अल्फा खत्म, ऊपर हो जाएगा बीटा प्लस अल्फा, और बीटा का वैल्यू, बीटा प्लस अल्फा का वैल्यू बारह, यहां से देखो कितना दिया गया सात, तो यहां से कितना आया सात। फिर उसके बाद अल्फा बीटा का वैल्यू कितना है वहां से बारह, उत्तर कितना आ गया बच्चों सात बटे बारह। बताओ कुछ था क्या? ऐसे क्वेश्चन बहुत अच्छे होते हैं। सबसे अच्छा तरीका मूलों का योगफल लगाया, मूलों का गुणनफल लगाया, और उसके बाद मूलों के व्युत्क्रम का योग कर डाला, एक बटे अल्फा एक बटे बीटा किया, और उसके बाद बच्चों यहां से हमारा आंसर आ गया। कुछ भी समस्या हो तो कमेंट में लिखिएगा ताकि अगले सेशन में हम उसको दोबारा फिर से बता पाएंगे। चलिए जल्दी से आप लोग बताइए समझ में आया कि नहीं, और उसके बाद स्क्रीनशॉट लीजिए। क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट था, कुछ नहीं किया है, सिर्फ मूलों का योगफल, मूलों का गुणनफल, मूलों के व्युत्क्रम का योग, मूल, मूलों का व्युत्क्रम मतलब उल्टा, फिर उनका योग।
डन, जल्दी से चैट में फिर लिख दो done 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 sir. चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास है कि सिद्ध कीजिए कि कॉस 15 प्लस कॉस 75 बराबर, अ, बटे में साइन 15 साइन 75 बराबर 1। ऐसे क्वेश्चन बहुत सारे सर ने कराए हैं एक्सरसाइज 8.1 में, अभी तक नहीं पढ़ा है तो जाके जरूर पढ़ना मेरे प्यारे बच्चों। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसको हल करना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग हल में लिखेंगे कि L H S part, left hand side, इसको बोलते हैं लेफ्ट हैंड साइड। क्या दिया है लेफ्ट हैंड साइड? हमको दिया गया है कॉस 15, फिर इसके, इसके बाद दिया है कॉस 75, नीचे दिया गया है हमको साइन 15 और फिर से दिया गया है हमको साइन 75। ओके बच्चों, अब क्या करेंगे हम, देखिए कॉस 15, अगर हम ध्यान से देखें तो यहां पर 15, यहां पर 15, यहां 75, यहां 75, ऊपर नीचे अगर दोनों समान बन जाए तो बड़ा आसान हो जाएगा एक क्वेश्चन हमारा। एक काम करते हैं, इस कॉस 15 को हम साइन 75 बनाने की कोशिश करते हैं, इस कॉस 15 को हम साइन 75 बनाने की कोशिश करते हैं और इस साइन 15 को हम चेंज कर लें या फिर इस साइन कॉस 15 को साइन 75 बना लें और कॉस 75 को हम साइन 15 बना लें, ऊपर नीचे दोनों एक हो जाएंगे और खत्म होके एक आंसर आएगा। आएगा कि नहीं आएगा? चलिए सबसे पहले क्या करेंगे, कॉस को कॉस रहने देते हैं और 15 को हम 90 में से 75 घटा देते हैं। तो बच्चों बताओ क्या आपको ऊपर 15 मिलेगा? 90 में 75 घटाया 15 मिलेगा, है ना। कॉस को कॉस रहने दिया, अब इसके बाद कॉस को कॉस रहने दिया और 75 है तो हम 90 में 15 घटा लेंगे, 75 मिल जाएगा। और नीचे नहीं छेड़ने का, नीचे बिल्कुल वैसे सीधी लाइन खींच दीजिए। उसके बाद नीचे क्या करना है, साइन 15 पड़ा रहने दो और साइन 75 ये भी पड़ा रहने दो, है ना बच्चों। अब देखो कॉस 90 माइनस थीटा साइन थीटा होता है, तो इसका मतलब कॉस 90 माइनस थीटा ये हो जाएगा साइन थीटा, इसका मतलब साइन 75, साइन कॉस बदलेगा साइन में और ये थीटा जो होगा वो उतार दिया जाएगा। इसके बाद इसी तरीके से यहां होगा, ये कॉस बदलेगा साइन में और 15 हम लोग उतार देंगे। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, पेपर में ऐसे ही आते हैं। नीचे क्या बचेगा, साइन 15 और उसके बाद प्लस में साइन 75। अब आप ऊपर और नीचे जरा गौर से देखो, अपने ऊपर अपने नीचे नहीं, इस प्रश्न में ऊपर और नीचे देखो क्या करना है, साइन 75 साइन 15 और साइन 75 साइन 15। अगर हम आपसे बोले कि 3 प्लस 4 और 4 प्लस 3 लिखा है, इसका मतलब ऊपर भी सात है, नीचे भी सात है। तो वैसे ही तो ये भी है कि ये यहाँ है, वो यहाँ है, इसका मतलब ये पूरा कट जाएगा। कुछ बच्चे कैसे काटते हैं, ऐसे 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 काटते हैं। अरे मालिक ऐसे नहीं काटना है, क्यों? क्योंकि बीच में गुड़ा होता तो ऐसे काटते ना। एग्जामिनर की पूरी आपकी एग्जामिनर की निगाह जब इस पे जाएगी ना, बच्चे ऐसे ऐसे काटे, समझ जाएगा कि कितने पानी में हो। इसलिए सही से सोच समझ कर उत्तर करना, समझ रहे हो ना। वही अब कुछ लोग होंगे कहें काटना ही तो है, कैसे भी काटो। हाँ यही तो चीज है, यही तो एग्जामिनर देखेगा ना कि काटना कैसे। और ये सारी चीजें कोई टीचर आपको बताता ही नहीं है कि कैसे काटना है, आपको कोई नहीं बताता है। चलो ध्यान से देखो, समझ में आया कि नहीं? स्क्रीनशॉट लोगे? ले लो जल्दी से, ले लिया? आगे चलें भाई, आज जगह थी तो सर खड़े हो गए। चलें आगे क्वेश्चन देखते हैं। देखा है भाई, बोल रहे हैं मान ज्ञात करो। किसका मान ज्ञात करने को बोल रहे हैं इसमें क्वेश्चन में? इसमें बोला जा रहा है कि पांच कॉस स्क्वायर साठ डिग्री प्लस चार सेक स्क्वायर तीस डिग्री और टेन स्क्वायर पैंतालीस और कॉस स्क्वायर नब्बे। ठीक है, अरे वाह कितना अच्छा क्वेश्चन है। इसका मान ज्ञात करने को बोलते हैं। तो चलो भाई, सबसे पहले हम लोगों को अपना क्वेश्चन उतार लेना चाहिए। जिस वक्त आप क्वेश्चन को उतार रहे हो उस वक्त आपको अपनी नजरें मजबूत रखना चाहिए, क्योंकि क्वेश्चन उतारते वक्त अक्सर आपसे मिस्टेक हो जाती है और उस मिस्टेक को आप देखते नहीं हैं, फिर क्वेश्चन गलत हो जाता है। इसलिए क्वेश्चन उतारते वक्त आपकी नजरें सिर्फ क्वेश्चन पे होनी चाहिए और क्या लिख रहे हैं उस पर होनी चाहिए। दिमाग घर पे नहीं होना चाहिए। मम्मी ने आज मार्केट से उस वाले होटल से जलेबी मंगवाया होगा, पापा ने आज, आज सब्जी में चुकंदर लाया होगा, हाँ भैया आज काजू बादाम पिस्ता लाए होंगे। ऐ पगलेट, इधर ध्यान देना है बच्चों, है ना। क्या करना है, पांच कॉस स्क्वायर साठ, चार सेक स्क्वायर तीस, टेन स्क्वायर पैंतालीस और कॉस स्क्वायर नब्बे। भाई अगर नहीं ध्यान दोगे तो गलत हो जाएगा। ठीक है भाई, चलो पांच को पांच उतारेंगे, कॉस स्क्वायर साठ का मान लिखेंगे। कॉस स्क्वायर साठ मतलब एक बटा दो का स्क्वायर है ना, चार सेक स्क्वायर तीस, सेक तीस का मान जो कॉस तीस का मान होता होगा उसका उल्टा, इसका मतलब दो बटा रूट तीन।
है ना। टेन स्क्वायर पैंतालीस, एक का स्क्वायर, फिर कॉस नब्बे, जो साइन जीरो का होता होगा वही कॉस नब्बे का होता होगा, ठीक है। ऐसे ही गलती नहीं करनी है ना एग्जाम में कि गलत हो जाए पता चला। एक का स्क्वायर एक होता है, कुछ बच्चे हमारे दो लिख देते हैं, दो का स्क्वायर चार होता है, ठीक। अब उसके बाद चार को चार रहने दिया, दो का स्क्वायर चार किया, रूट तीन का स्क्वायर तीन हुआ बाबा, माइनस एक का स्क्वायर एक किया और जीरो का स्क्वायर जीरो किया बच्चों। देखो भाई, पांच एक कम पांच किया, चार नीचे लिखा, चार चौको सोलह किया, तीन नीचे लिखा, माइनस का एक जीरो से कहा तुम निकल जाओ, दफा हो जाओ हमारी जिंदगी से, खत्म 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 खत्म। रूट तीन का स्क्वायर तीन हो गया, दो का स्क्वायर चार हो गया, चार को चार उतार दिया, एक का स्क्वायर एक कर दिया, दो का स्क्वायर चार कर दिया, पांच पांच हो गया। अब क्या करना है मेरे प्यारे लाल बेटा, एलसीएम लेना है। इसके नीचे हम लोग एक मान लेंगे, एलसीएम लेंगे कितना आएगा बारह, चार तिया बारह, तो तीन बार आएगा, तीन गुणे पांच, तीन चौको बारह, तीन चौको बारह, तो इसका मतलब सोलह, और बारह एक कम बारह, है ना। पांच तिया पंद्रह और सोलह का सोलह, सोलह दूना बत्तीस, सोलह तिया अड़तालीस और सोलह चौको चौसठ और माइनस में बारह। इसमें से नीचे कितना लिखा है ये बारह, क्या करेंगे बारह, पंद्रह में बारह घटा लेते हैं, तीन आएगा, तीन हम चौसठ में जोड़ लेंगे, सड़सठ बटे बारह, यही मेरा क्या हो जाएगा उत्तर। जल्दी से आप लोग इसका आंसर मिला लो, सारे के सारे इसका आंसर जरूर मिला लेना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हो गया सभी का? वाह क्या बात है, जल्दी से आंसर मिला लेना बच्चों। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, सड़सठ बटे बारह, वेरी गुड, क्या बात है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। बातें नहीं करो चैट पे, जल्दी जल्दी बस आंसर को नोट करो कॉपी पे। बढ़िया, अगले प्रश्न पे जाएं क्या? ओके सर जाइए प्लीज। हाँ, यदि सेक तीन ए बराबर कॉसेक ए माइनस छब्बीस डिग्री हो, छब्बीस डिग्री हो, तो जहां तीन ए एक न्यून कोण हो तो ए का मान ज्ञात करो। ऐसे प्रश्न पेपर में बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं, दो नंबर आपके कंफर्म है अगर आप इनको मन लगा के ध्यान से देख लोगे तो। सबसे पहला काम क्या करेंगे मेरे प्यारे बच्चों, सबसे पहले हम इसको नोट डाउन करेंगे। यहां लिखेंगे हम लोग हल, और यहां लिख देंगे कि सेक तीन ए बराबर क्या लिखेंगे, हम लिखेंगे कि कॉसेक ए माइनस छब्बीस डिग्री। अब हमको बहुत अच्छे से पता है कि सेक तीन ए, आई मोटू सेक तीन ए, इसका मतलब सेक थीटा बराबर कॉसेक नब्बे माइनस थीटा। ए मोटू समोसे, सेक थीटा बराबर कॉसेक नब्बे माइनस थीटा होता है। इसका मतलब हम यहां पे लिख सकते हैं कॉसेक, कॉसेक नब्बे में से तीन ए को घटा के लिख सकते हैं ना मेरे लाल। हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, कॉसेक ए माइनस छब्बीस डिग्री। बोलो किसी को कोई समस्या है क्या, बोलो जल्दी से एक बार। हाँ जी, तो ये हो गया हमारा चूंकि क्या किया सर ने, सेक तीन एक को लिख दिया कॉसेक नब्बे माइनस तीन है, लेकिन बहुत सारे बच्चों का माथा यहां से ठनका होगा, तुरंत मन में सवाल आया होगा कि क्यों ऐसा ही क्यों बेटा, क्योंकि इधर भी कॉसेक है तो उधर भी कॉसेक बनाएंगे तभी दोनों तरफ का कॉसेक खत्म हो पाएगा। लेकिन अब कुछ, कुछ हमारे कुछ टैलेंटेड, महा टैलेंटेड बच्चे होते हैं, वो बोलते हैं सर ऐसे काट लेंगे ना, ऐसे ऐसे ऐसे, जैसे बहुत इष्ट, ऐसे बहुत ऐसे शांत हाथ से ऐसे काट। अरे मेरे लाल, दोनों तरफ कॉसेक कटता नहीं है, हटा दिया जाता है। हटाया क्यों जाता है, तुलना की जाती है और इसीलिए हटा दिया जाता है। अब हम क्या करेंगे, ए को इधर ले आएंगे तो माइनस का तीन ए माइनस का ए, छब्बीस उधर गया और माइनस का नब्बे उधर गया, जोड़ घटा लिया बच्चों मेरे, कितना आ गया एक सौ सोलह उत्तर आ गया। जोड़ने के बाद यहां से माइनस का चार ए हुआ, चार को हम अपना नीचे ले गए और इस तरीके से अब हम इसमें कट्टम पिट्टम का खेल खेलते हैं। चार तिया हो गया बारह और उसके बाद हम्म, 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 सर ने देखो गलत कर दिया है। चार दूना आठ हुआ, अभी तीन बचा, चार नौ या छत्तीस हो गया। इसका मतलब मेरे प्यारे बच्चों ए बराबर कितना आ गया, उनतीस डिग्री। वाह क्या बात है, चैट में सारे के सारे पहले से लिख रहे हैं सर उनतीस डिग्री, वाह क्या बात, बड़े टैलेंटेड हो गए हमारे बच्चे। चलिए भाई स्क्रीनशॉट ले लीजिए इस क्वेश्चन का, बढ़िया क्वेश्चन था, मस्त क्वेश्चन था, बहुत अच्छा क्वेश्चन था। अगले प्रश्न पे चलते हैं मेरे लाल। क्या लिखा हुआ है, बिंदुओं ए, ए का मान दिया हुआ है वन कॉमा तीन, बी का दिया हुआ माइनस चार कॉमा छह और को मिलाने वाले रेखाखंड को कोई दो अनुपात एक में बांट के चला जाता है तो बताना है उस बिंदु के निर्देशांक क्या होंगे। चलिए भाई क्वेश्चन नहीं समझ में आया कोई बात नहीं, टेंशन नहीं लेने का। इन्होंने बोला कि दो बिंदु हैं, पहला बिंदु है हमारे पास ए, ए बिंदु के निर्देशांक है एक कॉमा तीन, कितना है? एक कॉमा तीन। बी के कितने हैं सर? माइनस चार कॉमा छः। अच्छा ओके ओके। कितने अनुपात में बांटता है सर? दो अनुपात एक में। अच्छा सर, दो अनुपात में एक बांटता है। अच्छा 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 ओके सर। तो इधर सर हम दो लिख लेंगे ना सर, और इधर हम एक लिख लेंगे ना सर। हाँ बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही करना है। ओके सर, इसके आगे क्या करना है? इसके आगे पगलेट तेरे को फार्मूला नहीं याद है क्या? अरे हाँ हाँ जी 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 सर जी सर, फार्मूला इस्तेमाल करें। लेकिन सर उसके लिए पहले मानना पड़ेगा ना इधर कौन एम है, कौन एन है, कौन एम वन है, कौन एम टू। हाँ सही कह रहे। तो इसका मतलब ये हमारा एम होगा सर। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। एम बराबर कितना लिखेंगे बेटा? दो। ओके, एन बराबर सर कितना होगा? एक लिखेगा पगलेट। अच्छा ओके सर। अच्छा सर इसको क्या बोलते हैं? ये एक्स वन होता है यार। अच्छा ओके सर, thank you. ये क्या होता है? एक्स टू। और ये क्या है सर? ये वाई टू। ओहो, thank you thank you thank you. चलिए अभी क्या करना है सर? चलिए बेटा इनकी मान नहीं लिखोगे तो नंबर कटेगा। Okay thank you sir. So X one बराबर कितना दिया है बेटा? एक। और वाई वन बराबर कितना दिया है बच्चों? तीन। एक्स टू बराबर कितना दिया है इस क्वेश्चन में? माइनस चार। दिख नहीं रहा है क्या? ओ अच्छा दिख रहा है सर। वाई टू बराबर कितना दिया गया है? छः। अच्छा ओके सर, कृपया हमसे थोड़ा सा दूर रहे, बच्चे को दिक्कत होने लगेगी। हाँ चलिए अभी एम और एन का मान हो गया भाई, ये अनुपात में बांट के चले जाते। सर ने इसको एक फॉर्मूला बताया था आप लोगों को, बहुत अच्छा वाला फॉर्मूला बताया था। क्या बताया था सर ने? सर ने बताया था कि विभाजन बिंदु के निर्देशांक, विभाजन बिंदु के निर्देशांक, फिर आ गए तुम, विभाजन बिंदु के निर्देशांक M X two plus N X one बटे में एम प्लस एन। अच्छा इतने होता है क्या? नहीं नहीं नहीं, आगे आगे कुछ और भी होता है। अच्छा अच्छा, M Y two plus N Y one बटे में एम प्लस वन। अब सर क्या करना है इसके बाद? बस वैल्यू रख दे पगलेट। अच्छा वैल्यू रखना है इसके बाद, सर बोल रहे हैं अभी बस वैल्यू रखना है। फॉर्मूला बेटा ये होता है, अब हमको सर याद नहीं होता है, ये फॉर्मूला बड़ा कठिन है। देखो कुछ नहीं होता है, है होता क्या है बच्चों, बस इसको गुणा करते हैं इसके साथ। ये देखो कौन है, एन। आप देखोगे x1 और y1 का गुणा एन के साथ हुआ होगा। देखो x1 का गुणा भी एन के साथ, y1 का गुणा भी एन के साथ। भूल न जाओ मेरे बच्चों, इसीलिए सर ऐसा बता रहे हैं। और इसका गुणा इसके साथ होता है, इसलिए देखो ये m है, m का गुणा टू वालों के साथ हुआ होगा। देखो टू वालों के साथ हुआ है, है ना, भूल न जाना, इसीलिए सर ने ऐसा बताया है। चलिए बेटा वैल्यू पुट करते हैं। M का मान कितना है? दो। सर x2 का मान बता दीजिए कितना दिया गया है, माइनस का चार। अगर ब्रैकेट में नहीं लिखोगे गलती होने के चांस बहुत ज्यादा है। x1 का मान कितना लिखा है बच्चों? एक। ओके थैंक यू सर. अच्छा m का वैल्यू कितना है? दो प्लस एक।
एम का वैल्यू कितना है? दो। वाई टू का वैल्यू कितना है बच्चों? छह। वाई वन का वैल्यू कितना है? तीन। इधर से दो प्लस एक। ओके थैंक यू चलिए चलिए आंसर कीजिए आंसर कीजिए, जल्दी जल्दी से सभी लोग आंसर करें बच्चों, जल्दी से आंसर करें। आपके शिवम सर आपके साथ हैं। चलिए, चार को दो से गुणा करते हैं, कितना आएगा बच्चों? माइनस का आठ। माइनस का आठ। एक को एक से करेंगे, एक बटे में तीन, दो छाक बारह, तीन एक कम तीन, बटे में तीन, यहां से आएगा सात बटे तीन माइनस का, और यहां से आएगा पंद्रह बटे तीन, और पंद्रह बटे तीन को हम काट लेंगे, पांच उत्तर आएगा, तीन पच्चीस पंद्रह होता है क्योंकि। इस तरीके से इस क्वेश्चन का उत्तर आ जाएगा। जल्दी से बताइए, क्या आप लोगों को ये बात समझ में आई है कि नहीं? क्वेश्चन बहुत बढ़िया था, बहुत अच्छा क्वेश्चन था, आप लोगों को क्लियर हुआ कि नहीं? जल्दी से बताना एक बार सभी के सभी। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, क्या बात है। जल्दी से सभी के सभी स्क्रीनशॉट ले लो। अच्छा एक बात ये बताइएगा, जो मैं अभी आप लोगों को पढ़ा रहा हूं, क्या आप लोगों को समझ में आ रहा है कि नहीं? और यार देखो इतने सारे लोग हमारे साथ सेशन में जुड़े हुए हो और लाइक किया सिर्फ इतने कम लोगों ने, ये तो भाई गलत बात है ना। अगर आप लोग इसको नहीं लाइक करोगे तो कौन करेगा, है ना। माइनस का सात कॉमा तीन बटे में सात माइनस सात कॉमा बटे तीन और कॉमा पाँच, यही उत्तर आ रहा है। तो ये है हमारे विभाजन बिंदु के निर्देशांक। समझ गए? ऐसे ही प्रश्न पेपर में आते हैं। चलिए स्क्रीनशॉट लीजिए जल्दी से। अगला क्वेश्चन, एक मीनार की ऊंचाई 20 मीटर है, जमीन पर बनने वाली इसकी छाया बीस रूट तीन मीटर है, सूर्य का उन्नयन कोण ज्ञात करो। ऐसा बोला गया सूर्य का उन्नयन कोण। चलो भाई अब हम देखते हैं, हमारे पास एक है मीनार, एक है मीनार, है ना। ये मीनार सर ने अपनी नेमों की याद में बनवाई थी। देखो भाई ये है सूर्य, सुबह सर रोज इसके पास टहलने जाते हैं और ध्यान से देखो, अब ये सूर्य है, इसकी मीनार की जो छाया होगी ना इस तरफ होगी ना। चलो भाई मीनार की छाया बनाते हैं, यह है मीनार की छाया, ठीक। ये कौन है? मीनार की छाया, है ना। अब आपको पता है कि ये तो ठहरी मीनार हमारी, ये तो ठहरी मीनार हमारी, और उसके बाद ये ठहरी इसकी छाया, ये मीनार और ये इसकी छाया। समझ में आई बात? अब इसका मतलब है मीनार की ऊंचाई इन्होंने दे दी 20 मीटर, कितना दिया है इन्होंने? 20 मीटर। और इसकी छाया दे दी हमको कितना? 20 रूट तीन मीटर। ऐसे प्रश्न पेपर में बहुत सारे रखे होंगे। अब इन्होंने बोला कि इसके सूर्य का उन्नयन कोण बताइए क्या होगा। भाई अगर कोई यहां खड़ा होगा तभी तो सूर्य को देख रहा होगा, है ना। तो इसका मतलब यहां से हम इसको चलो मिला देते हैं, यहां पे जो कोण बनेगा वो सूर्य का उन्नयन कोण होगा, जो कि हमने थीटा मान लिया, है ना बच्चों। आगे बात में तो हमने यहां क्या लिख दिया कि माना, माना सूर्य का उन्नयन कोण, माना सूर्य का उन्नयन कोण, सूर्य का उन्नयन कोण कितना है? थीटा है, ऐसा हमने मान लिया। अब हम क्या करेंगे, हम लोग लिखेंगे कि त्रिभुज, भाई इनका नामकरण करो, पंडित जी को बुलाओ। हाँ जी पंडित जी नामकरण कीजिए, ऊपर वाले का ए, नीचे वाले का बी, नीचे वाले का इधर वाले का सी। ओके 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 पंडित जी ओके। चलिए भाई दक्षिणा वगैरह दे दो, सेशन को सभी लोग लाइक कर दो प्लीज। त्रिभुज ए बी सी में अगर हम लोग लेके देखेंगे तो टेन थीटा, टेन थीटा बराबर हम लोग क्या करेंगे, लंब बटे आधार होता है। और अगर हम लोग लंब को देखें तो कौन है लंब इसमें, इसमें लंब कौन है, लंब कौन है, इस कोण के लिए लंब है ए बी, तो हमने यहां लिख दिया ए बी। और आधार कौन है बच्चों, नीचे वाला बी सी, है ना। ए बी का वैल्यू कितना है 20, और बी सी का वैल्यू कितना है बीस रूट तीन, बीस रूट तीन। ये हमने क्या लिखा टेन, और ये कर दिया थीटा। समझ में आई इतनी बात। चलिए कट्टम पिट्टम का खेल खेलते मेरे लाल, कट्टम पिट्टम का खेल खेलते हैं ना। ये देखो 20 से 20 कट गया, बचा कितना, आप कुछ बच्चे का है रूट तीन ही तो बचा है, हम एक बटा रूट तीन क्यों लिखे सर? अरे पगलेट, ऊपर एक लिखा है, नीचे रूट तीन लिखा है। ये, यही गलती होती है सभी से, बहुत सारे बच्चे इसको गलत करके आते हैं। अगर मैं 100 बच्चों को टेस्ट लूं उसमें से कम से कम 7-8 तो यही गलत करेंगे, यहीं से यही करते हो, सही बोल रहे हैं। अब क्या होगा एक बटा रूट तीन, आप मुझे बताइए टेन थीटा में एक बटा रूट तीन किसका मान होता है? अरे वाह क्या बात है, बहुत अच्छा आंसर कर रहे हो आप सब। ये हो गया टेन तीस, टेन से टेन खत्म, थीटा बराबर कितना आ गया 30 डिग्री। आपको नीचे बगल में एक लाइन लिखनी पड़ेगी कि अतः, अतः सूर्य का, अतः सूर्य का उन्नयन कोण, सूर्य का उन्नयन कोण कितना है 30 डिग्री है। चलिए बात समझ में आ गई कि नहीं? इस तरीके से हम लोगों ने ये वाले क्वेश्चन क्या कर लिए, खत्म। बोलो यहां तक किसी को कोई समस्या है क्या? क्या आप लोगों को सारी चीजें समझ में आई? चलिए बहुत बढ़िया, एक और क्वेश्चन करेंगे हम लोग इसके बाद, है ना, एक और क्वेश्चन करेंगे हम लोग इसके बाद। चलिए एक क्वेश्चन और है, स्क्रीनशॉट ले लो सारे के सारे पहले जल्दी से।
जल्दी से आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अगला क्वेश्चन क्या है देखते हैं। देखो ध्यान से देखना मेरे प्यारे बच्चों, क्वेश्चन सर लिखने जा रहे हैं, थोड़ा सा एक मिनट का टाइम लगेगा बस, है ना। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन है कि दो घनों, दो घनों, दो घनों जिनमें प्रत्येक का आयतन, जिनमें प्रत्येक का आयतन, जिनमें प्रत्येक का आयतन चौंसठ सेंटीमीटर क्यूब है, 2022 में पूछा गया है, चौंसठ सेंटीमीटर क्यूब है, है ना। उसके बाद कॉमा लगाया गया है कि संलग्न फलकों को मिलाकर, फलकों को मिलाकर, अच्छा एक बात बताना, जो जितने क्वेश्चन हमने आपको एनसीईआरटी में पढ़ाए हैं वही सब आपको देखें कि वही सब एग्जाम में आ रहे हैं, बस आप मेहनत कर लो अच्छी तरीके से। दो घनों जिनमें प्रत्येक का आयतन चौंसठ सेंटीमीटर क्यूब है के संलग्न फलकों को मिलाकर एक घनाभ बनाया जाता है, एक घनाभ बनाया जाता है। इस घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। क्या बोला गया है? इस घनाभ का, इस घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। बेटा बहुत अच्छा क्वेश्चन है। दो घनों को मिलाकर एक जो है क्या बना दिया गया, घनाभ। चलिए देखते हैं क्या कह रहे हैं क्वेश्चन में। देखो इस क्वेश्चन में कहा इन्होंने, इस क्वेश्चन में क्या कहा इन्होंने, इस क्वेश्चन में कहा कि हमारे पास एक घनाभ है, एक घन है, इस तरीके से एक घन है, ऐसे इस तरीके से एक घन है। इसके बाद इन्होंने बोला एक दूसरा और इनके पास घन है, एक इनके पास दूसरा और भी घन है, ये देखो ऐसे दोनों है, दोनों एक जैसे ही हैं, है ना। दो घन है इनके पास, मतलब दो घन है, है ना, ऐसे। इसका भी आयतन जो इन्होंने बोला कि चौंसठ सेंटीमीटर क्यूब है और इसका भी आयतन चौंसठ सेंटीमीटर क्यूब है। इन दोनों को मिला दिया आपस में। अच्छा मुझे बताइए एक बार कि अगर हम ध्यान से देखें तो इसकी एक कोर ए होगा ना, ए, इसकी भी सारी कोरें ए होंगी, बिल्कुल सारी सारी ए ए होंगी, होंगी कि नहीं होंगी? इसका मतलब है जब इन्होंने मिलाकर एक घनाभ बनाया तो ऐसे बनाया होगा, ध्यान से देखना, एक घनाभ बनाया और वो घनाभ ऐसे बना दिया इन्होंने, ऐसे, है ना। आप इस घनाभ को देखोगे, अगर ऐसे नहीं बनाना चाहते हो तो कोई बात नहीं, ऐसे बना लो, हाँ नहीं, कुछ बच्चों को मुंह बन जाता है, हम तो ऐसे कभी सीखे ही नहीं है, है ना, ऐसे बना लो यार। अब इसको देखो, इसमें दो घन बना देते हैं ऐसे, भाई आपकी जानकारी के लिए आपको पता होना चाहिए कि चलिए भाई ऐसे किया सर ने, ऐसे कर दिया, एक ये घन हो गया, एक ये घन हो गया मालिक। अब आपको पता है कि इसकी लंबाई जो है ना वो बदल जाएगी, कितनी हो जाएगी, अब यहां से यहां तक इसकी ये लंबाई हो जाएगी, ये इसकी चौड़ाई हो जाएगी, है ना, ये इसकी चौड़ाई हो जाएगी और ये इसकी ऊंचाई हो जाएगी। जब घन से घनाभ बना तो क्या बदल गया, इसकी लंबाई बदल गई, चौड़ाई नहीं बदली, ऊंचाई नहीं बदली। ध्यान से समझो। तो यहां पे हमको पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालने के लिए क्या-क्या पता होना चाहिए, घनाभ का हमको पृष्ठीय क्षेत्रफल अगर निकालना है तो फॉर्मूला होता है टू ब्रैकेट में L B plus B H plus H L, ये तो फॉर्मूला होता है। तो ये हो गया टू एल बी। अब हमको एल वेल वगैरह चाहिए हमको, तो सबसे पहले हम लोग यहां से लिखेंगे हल और यहां लिखेंगे घन का आयतन। घन का आयतन कितना दिया गया हमको, चौसठ, और आयतन होता है क्या है, ए क्यूब बराबर कितना, चौसठ। अब आपको पता है कि चौसठ को आप लिख सकते हो कि चार की घात तीन, लिख सकते हो कि नहीं लिख सकते हो? अगर आपको नहीं पता कि नहीं नहीं हमको नहीं समझ में आया तो आप एक काम कर लो, चौसठ के फैक्टर कर लो, इतना तो कर ही सकते हो मेरे प्यारे बच्चों, इतना तो तुम समझदार हो। अब ए हो गया, अब इसके बाद ये इधर लग जाएगा क्यूब रूट, इसको क्या बोलते हैं, घनमूल, यहाँ तीन छुपा दो चुपके से। क्या मेरे प्यारे बच्चों ये बात समझ में आई क्या? ठीक है, आगे चले। अब देखो यहां से क्या होगा, यहां से बनेगा भाई, अभी जोड़ा बनता था, अब तीन तीन को ले लेंगे साथ में, दो गुणे दो, क्योंकि ये छोटा सा तीन छुपा हुआ है। आंसर कितना आया, चार, यानी ए बराबर आया कितना आपके पास, चार सेंटीमीटर। अब आपको पता है कि आपको एल निकालना है, बी निकालना है, एच निकालना है, सारी चीजें आपको चाहिए। तो यहां पे, यहां पे लिख देते हैं कि एल बराबर दो गुणे ए, इसका मतलब है आठ, बी बराबर, बी बराबर क्या होगा, चार ही रहेगा, कोई बदलाव नहीं होगा। एच बराबर क्या होगा, वो भी चार सेंटीमीटर ही रहेगा। क्या बदल गया भाई, एल की वैल्यू बदल गई, इसका मतलब एल का वैल्यू आठ है भाई, देखो एल की वैल्यू, क्योंकि यहां से यहां तक ए, यहां से यहां तक ए, बाकी कुछ नहीं बदला, ठीक। तो इसका मतलब बी का वैल्यू कितना है, चार, चार गुणे चार, चार गुणे आठ, समझ गए? आहा क्या बात है, आंसर कर रहे हो सारे के सारे, बहुत अच्छा लग रहा है। आठ चौको बत्तीस और चार चौको सोलह, फिर बत्तीस, बत्तीस बत्तीस जोड़ लिए हो गए चौसठ, बत्तीस बत्तीस जोड़ लिए हो गए चौसठ, चौसठ में हम छह जोड़े हो गए सत्तर, सत्तर में हम फिर दस जोड़ लिए हो गए अस्सी। इसका मतलब आंसर कितना आया, दो गुणे अस्सी, इसका मतलब कितना? 160। और एग्जामिनर आपको दो में से एक नंबर दे देगा। इतना किया फिर भी एक ही नंबर देगा, एक क्यों काटा? क्योंकि आपने मात्रक नहीं लिखा, तो इसका मात्रक भी लिखना पड़ेगा। समझ गए? मात्रक नहीं लिखोगे एग्जामिनर आपका नंबर काटेगा। हमारी तरह अगर कोई टेढ़ा मेढ़ा हुआ तो पक्का काटेगा। क्या आपको ये क्वेश्चन समझ में आया क्या? बोलो इतनी बात जल्दी से, क्या है समझ में आई कि सर जी एल बदला, बी नहीं बदला, ए एच बदला। और आप बता दें आपको, अगर आप हैं कमजोर, आप ऐसे क्वेश्चन नहीं कर पाते, इसका मतलब है आपने मन लगा के पढ़ाई नहीं की। वैसे तो हमारा सेशन 8 बजे रोज डेली शाम को चलता है, लेकिन आज ये सेशन आप लोगों का जो था अभी तक आप देख रहे हो, इसको मैं 15 मिनट भी पहले समाप्त करूंगा। It means 8 से 9 चलता था, लेकिन अभी 15 मिनट आज पहले, क्योंकि हमको जाना है किसी एक शादी पार्टी में, ठीक है। तो इस वजह से हम लोग अपना सेशन आज जल्दी से यहीं पे करते हैं समाप्त। सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट की आप लोग सेशन को लाइक कर दीजिएगा और इसका जल्दी से आप लोग ले लीजिए स्क्रीनशॉट। और मेरे प्यारे बच्चों सभी को एक बार बोलूंगा, देखो भाई स्क्रीनशॉट लेने का समय दे देते हैं आपको, चलो भाई ले लो, ले लिया, ले लो भाई ले लो, नहीं बाद में बोलोगे सर स्क्रीनशॉट लेने का समय नहीं देते, हट जाया करो। कुछ बच्चे ऐसे बोलते हट जाया करो। अब आपने देखा कि हम दो दो नंबर के बहुत सारे क्वेश्चन कर चुके हैं। अब हम लोग अपने आगे आने वाले टाइम में करेंगे चार चार नंबर के क्वेश्चन, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you so much, मेहनत करते रहो, ऑल द वेरी बेस्ट। बहुत सारे बच्चे पूछ रहे होंगे सर आज आपने कमेंट में हम लोगों के क्वेश्चन का जवाब नहीं दिया। बेटा ये वीडियो रिकॉर्डेड था, पहले से रिकॉर्ड है, ठीक है। वैसे लाइव होता है डेली, बट ये पहले से रिकॉर्डेड है, ये बात आखिरी में इसीलिए बोल रहा हूँ आप लोगों से, ठीक है। चलिए फिर आज के लिए इतना ही, डेली शाम को मिलते हैं, डेली शाम को मिलते हैं 5 बजे और डेली रात को मिलते हैं 8 बजे। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, मौज करते रहो। ठंड आ चुकी है, रजाई में ओढ़कर पढ़ाई करते रहो। Thank you so much.